गोरगपूर दिवरिया फोरलेन निर्माड में आ रहे ही बादा को दूर करने के उद्देशे से बुद्दुबार को तहसीलदास सदर डॉक्टर संजी कुमार दिख्षित के नेतित में अतिकरमण विरोती अभियान चलाये गया तथा फोरलेन निर्माड में बादा बन रहे अवैद अतिकरमण को हटवाया गया जिसके संबन में सदर गौरफ सिंग सोगरवान ने बताया कि गोरगपूर दिवरिया बाईपास का चौरी करन होना है जिसको देखते वे तहसीलदास सदर डॉक्टर संजीत दिख्षित के नेतित में तहसील के टीम के साथ और एनेश के अतिकरमण को हटवाया है एसजीम सदर ने बताया कि अतिकरमण कारियों को पहले से ही अतिकरमण को हटाने के लिए नोटिस दी गई थी लेकिन कुछ लोग अभी भी अतिकरमण किये हुए थें जिससे सडख चौरी करन में बाधा आ रही थी उन्होंने कहा कि शहर में जहां कहीं भी अतिक्रमण है उन सभी अतिक्रमण को हटवाया जा रहा है जिसे शासन की योजनाओं को लागू होने में कोई दिक्कत ना हो इस औसर पर तहसीलदार सदर डॉक्टर संजी कुमार दिक्षित कानून गो प्रिद्युमन सिंग लेकपाल आशुतोस दिवेदी विने उम योगेंद्र 24 सहित पुलिस कर्मी मौजूद रहें इस संबन्द में गुरक पुन्यूस से बात करते हुए सदर गौरफ सिंग सुगरवाल ने कहा करते हैं छोड़िया मैं। जो देवरिया गुरकपुल जो हमारा चौड़ी करनका रवे प्रस्ताव है इसी संदर में शहर के बीश में पोड़ा घाट में बहुत सारे मकान दर्मियान आ रहे थे तो तैसिल्दार सदर के नेत्रतों में आज पूरी टीम लगके जो भी अतिक्रमण था रोल पे उसको एनेच की उपस्तिती में और पीड़वूडी विवाक की उपस्तिती में हटवाया गया पीड़वूडी का ये एक रोड है जहां पे चौड़ी करण हो रहा है इसी के मार्फत कई बार उन्होंने आग्रे किया तक आज स्नेक्ट टीम के द्वारा पूले सब राजे से विवाक के तीम के द्वारा सदर के नेत्रतों में ये अतिक्रमण अटाया गया राज़्टी राजबार प्रादिगरण का एक बहुत ब्रॉजेक्ट उसको करा रहे हैं तो उसमें जो भी रास्ते के द्वरान इंको मिल चुका है हतिक्रमण नहीं अटाये हे उनका हतिक्रमण अटाया रहा है इस इसे जंदर में देवरिया गुरगपुर मार्ग पर भी अ इसको हटवाय भी जा रहा है ताकि सड़कों का जाल जो शासित की योजन है वो फैलन सके